Hey guys, welcome back to my channel. तो काफ़ी टाइम से काफ़ी लोगों को इंतज़ार था कि के वी के फ़र्स्ट क्लास के रजिस्ट्रेशन कब से स्टार्ट होने वाला है। तो अभी इंतज़ार ख़त्म हो चुका है। सत्ताईस मार्च को रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुका है। आज है सत्ताईस मार्च और सत्ताईस मार्च से लेकर सत्रह अप्रैल तक रजिस्ट्रेशन होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं रजिस्ट्रेशन। स्टेप टू स्टेप मैं आपको बताने वाली हूँ कि किस तरीके से हमें फॉर्म फिल करना है। तो चलते हैं, बढ़ते हैं आगे और स्टार्ट करते हैं। तो प्ले स्टोर में ओपन करेंगे हम K V online portal, K V online admission यहाँ पे ओपन करेंगे हम ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी फोर और इसको कर देंगे हम इंस्टॉल अपने फ़ोन में। तो इसको इंस्टॉल करेंगे और इसके बाद करते हैं इसको ओपन। तो यहाँ पे ये कंप्लीट हो चुका है इंस्टॉलिंग और अब कर देंगे इसको ओपन। तो ओपन करके देखते हैं। तो यहाँ पे हम करेंगे इसको ओपन एंड यहाँ पे ये ओपन हो चुका है। तो लोडिंग हो रही है। तो इस तरीके का पेज हमको यहाँ पे देखने को मिलेगा। उसके बाद हम रजिस्टर पे क्लिक कर देंगे, I agree. सारी इंस्ट्रक्शंस पढ़ लीजिए और अगर आपने पढ़ लिए तो नीचे बॉक्स है उस पर टिक कर दीजिए, यहाँ पे प्रोसीड पे क्लिक कर दीजिए। तो आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे हमें न्यू रजिस्ट्रेशन, तो यहाँ पे हमें बच्चे की डिटेल्स फिल करनी है। तो यहाँ पे डालेंगे हम फर्स्ट नेम ऑफ चाइल्ड। तो यहाँ पे आप ऊपर देख सकते हो लिखा हुआ है please fill the information in English only. जो भी आप इन्फॉर्मेशन इसमें डालेंगे वो इंग्लिश में ही डालेंगे। और जहाँ पे भी ये रेड कलर के स्टार बना हुआ है इसका मतलब है कि आपको ये इन्फॉर्मेशन भरनी ज़रूरी है, इसके बिना आपका फॉर्म सबमिट नहीं होगा। अगर आपके बच्चे के नेम में मिडिल नेम भी आता है तो मिडिल नेम भी डालिए, अगर नहीं आता तो उसको स्किप कर दीजिए। तो बिल्कुल आराम आराम से इसको भरिए। फिर आगे चलते हैं। यहाँ पे लिखा है is the child differently abled, अगर है तो येस, अगर नहीं है तो नो। फिर आगे चलते हैं date of birth. Date of birth में हम अपने बच्चे का एज डालेंगे। एज सिक्स कंप्लीट होना चाहिए, ये आपको पता होगा। तो हम इसमें अपने बच्चे की एज डालेंगे, जो भी बच्चे की एज है। और जो बच्चे की है एज उसको हम डालेंगे डेट, मंथ, ईयर, इसके अकॉर्डिंग। फिर नीचे चलते हैं, is the child seeking admission a child of Kendriya Vidyalaya Sangathan employee. अगर आपकी बच्चे के फैमिली में मतलब पेरेंट्स में कोई केवी स्कूल में एम्प्लॉय हैं तो यहाँ पे अप्लाई कर दीजिए, और नहीं है तो नॉट एप्लीकेबल यहाँ पे आप कर दीजिए। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है ईमेल आईडी। यहाँ पे एक ईमेल आईडी डालनी है जो अभी आपकी करंट में यूज़ होती हो, आप उसी को इसमें डालिएगा और अपनी पर्सनल डालिएगा, किसी और की नहीं डालिएगा। तो अब चलते हैं, यहाँ पे डालेंगे मोबाइल नंबर। मोबाइल नंबर आप अपना पर्सनल डालिए, तो क्योंकि आने वाले टाइम में ये आपको हमेशा काम आएगा और एडमिशन की इन्फॉर्मेशन इसमें आती रहेंगी, तो अपना पर्सनल मोबाइल नंबर यहाँ पे डालिए। फिर आ जाता है उसके बाद कैप्चा कोड। कैप्चा कोड हम बिल्कुल उसी हिसाब से डालेंगे जिस हिसाब से ऊपर टाइप है, ये सबका अलग अलग आता है, तो इसको भी अच्छे से यहाँ पे टाइप कर देंगे।
इसमें भी बिल्कुल मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। अगर स्मॉल लेटर है तो स्मॉल लेटर, कैपिटल है तो कैपिटल, अगर नंबर है तो नंबर। इसी तरीके से हम इसको टाइप कर देंगे और यहाँ पे जो नीचे लिखा है रजिस्टर, इसमें हम कर देंगे क्लिक।
तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा ओटीपी। जो नंबर हमने यहाँ पे डाला है उस नंबर में हमारे पास ओटीपी आ जाएगा। तो ओटीपी हमको बिल्कुल सही सही इसमें टाइप कर देना है। और फिर यहाँ पे आ जाता है कैप्चा कोड अगेन और फिर हमें इसको भी अच्छे से यहाँ पे टाइप कर देना है।
यहाँ पे बिल्कुल आराम आराम से इसको देख देख के भरिए और अगर ओटीपी नहीं आया तो नीचे ऑप्शन है रिसेंड ओटीपी, अगर आ गया है तो यहाँ पे आप कर दीजिए वेरीफाई। तो वेरीफाई करने के बाद यहाँ पे आ गया you have successfully registered in the portal to apply for admission in standard one in Kendriya Vidyalaya for the academic year two thousand twenty three to twenty four. तो यहाँ पे हमारी सारी डिटेल आ जाएगी, registration detail, name of child, login code, date of birth, registered mobile number. फिर हम कर देंगे इसमें go to login. Go to login में क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमको आ जाता है registered user sign in here. यहाँ पे हम इसमें रजिस्टर्ड करेंगे तो लॉगिन कोड हमारा पहले से ही टाइप होगा और मोबाइल नंबर हम यहाँ पे लिखेंगे। फिर दोबारा से हम यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डालेंगे। फिर से यहाँ पे कैप्चा कोड आता है। फिर हमें इसको देख देख के अच्छे से यहाँ पे लिखना है और अच्छे से बिल्कुल मिस्टेक नहीं करेंगे। कैपिटल तो कैपिटल, स्मॉल है तो स्मॉल। फिर हम इसमें कर देंगे लॉगिन। तो फिर से यहाँ पे बेसिक इन्फॉर्मेशन आ गई, जो हमने नेम, डेट ऑफ बर्थ वगैरह डाला था वो यहाँ पे ऑलरेडी आ गया है। और अब हम डालेंगे यहाँ पे जेंडर। जेंडर मैं फीमेल डाल रही हूँ। कास्ट कैटेगरी हम डालेंगे जो भी आपकी कास्ट कैटेगरी है। कास्ट कैटेगरी या general, OBC, OBC SC ST, यहाँ पे मैंने डाली है general. Whether apply under single, अगर आपकी सिंगल गर्ल चाइल्ड है तो आप यस करिए, नहीं तो नो करिए। तो यहाँ पे आ जाता है फैमिली इनकम ग्रुप। तीनों में से अगर आपका ग्रुप जो भी आप उसमें क्लिक करिए। और फिर आता है ब्लड ग्रुप। ब्लड ग्रुप आप यहाँ पे से चूज़ करिए। मैं यहाँ पे चूज़ कर रही हूँ बी पॉजिटिव। उसके बाद हम कर देते हैं नेक्स्ट। तो यहाँ पे आ गई है पेरेंट डिटेल। यहाँ पे मदर डिटेल, मदर का नाम लिखेंगे मिसेज एंड टाइटल मिसेज लिखेंगे। फुल नेम हम यहाँ पे टाइप कर देंगे पूरा, जो भी फुल नेम है, जो भी बच्चे की डॉक्यूमेंट्स में मदर का नेम है फुल नेम, वो हम यहाँ पे टाइप कर देंगे पूरा। तो नेशनैलिटी यहाँ पे डाल देंगे इंडियन। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा है do you want to copy mother's residential address to autofill father's residential address. तो अगर आप यहाँ पे यस करते हैं तो जो भी एड्रेस आप मदर डिटेल में डालेंगे वही फादर डिटेल में ऑटो में फिल हो जाएगी। और अगर नो करते हैं, अगर मदर फादर अलग अलग सिटी में रहते हैं तो आप फिर इसमें नो करिए और उनका अलग अलग एड्रेस यहाँ पे टाइप कर दीजिए।
तो अगर सेम एड्रेस है तो मेरे पास जो है, मेरे पास सेम है तो मैं उसको कर दूँगी येस, क्योंकि जो यहाँ पे मदर फादर है वो एक ही साथ रहते हैं, तो यहाँ पे मैं कर दूँगी येस। कंट्री ऑफ रेजिडेंस डाल दिया मैंने इंडिया, और स्टेट डालेंगे जहाँ पे आप अभी रह रहे हो करेंट में। तो यहाँ पे अभी हम रहते हैं राजस्थान में, तो मैं डालूँगी यहाँ पे राजस्थान स्टेट, और सिटी मैं डालती हूँ यहाँ पे जैसलमेर। आपकी जो भी सिटी है आप उसको डालिए। और उसके बाद यहाँ पे डाल देंगे रेजिडेंशियल एड्रेस। एड्रेस आपका जो भी आप उसको फिल कर दीजिए, कंप्लीट एड्रेस। और इस तरीके से इसमें सारा एड्रेस आप यहाँ पे फिल कर देंगे। तो जहाँ भी आप रहते हो वहाँ का पिन कोड आप यहाँ पे टाइप कर देंगे। तो जैसलमेर में हम लोग रहते हैं, यहाँ का पिन कोड है three four five double zero one, तो इसको मैं यहाँ पे टाइप कर दूँगी। और फिर आता है टेलीफोन नंबर ऑफ़ रेजिडेंस, इसको स्किप कर दीजिएगा, टेलीफोन नंबर नहीं है। पर्सनल मोबाइल नंबर आप यहाँ पे टाइप कर सकते हैं, आप इसमें डालिए अपना पर्सनल मोबाइल नंबर। तो यहाँ पे हम टाइप कर देंगे मोबाइल नंबर। टाइप करने के बाद हम डालेंगे अपना ईमेल एड्रेस, जो भी हमारा अपना पर्सनल ईमेल एड्रेस है हम इसको डाल देंगे। तो अब यहाँ पे देख सकते हैं please fill the below information. तो यहाँ पे जो मदर के ऑक्यूपेशन है वो हम लिखेंगे, हाउस वाइफ यहाँ पे मैं डाल देती हूँ, ऑर्गेनाइजेशन में छोड़ देते हैं और स्किप कर देते हैं क्योंकि हाउस वाइफ का कोई ऑर्गेनाइजेशन नहीं हम लिख सकते हैं। फादर डिटेल, फादर डिटेल अभी हम यहाँ पे फिल कर देंगे, मिस्टर एंड फुल नेम हम यहाँ पे डाल देंगे। तो यहाँ पे फुल नेम डाल देंगे फादर का, जो भी बच्चे के डॉक्यूमेंट्स में है वही हम यहाँ पे फिल करेंगे, उसके अलावा कुछ नहीं करेंगे, नहीं तो जो form है वो रिजेक्ट हो जाता है। तो जो भी ये डॉक्यूमेंट्स में है उसी को हम यहाँ पे फादर मदर दोनों का वैसा ही नेम लिखेंगे। तो नेशनलिटी इंडियन, तो पहले जैसा मैंने कहा था कि एड्रेस सेम अगर आप येस करना चाहते हैं तो यहाँ पे पूरा एड्रेस सेम आ गया है। अगर आपको चेंज करना है मोबाइल नंबर तो यहाँ पे जो फादर का पर्सनल मोबाइल नंबर है हम यहाँ पे टाइप करेंगे। फिर हम यहाँ पे फादर के जो अपनी पर्सनल ईमेल एड्रेस है उसको भी हम यहाँ पे टाइप कर देंगे। तो यहाँ पे पहले से जो मदर का ईमेल एड्रेस है वो टाइप हो, उसको हटा के हम जो फादर का पर्सनल ईमेल एड्रेस है अगर है तो उसको डाल देंगे, अगर नहीं है तो मदर वाला भी रहने दे सकते हैं। तो यहाँ पे ईमेल एड्रेस फिल करने के बाद हम आ जाते हैं नीचे। यहाँ पे फादर का जो ऑक्यूपेशन है उसको हम यहाँ पे टाइप कर देंगे, जो भी बच्चे के फादर करते हैं उसको हम यहाँ पे टाइप कर देंगे।
यहाँ पे मैं फिल कर रही हूँ ऑक्यूपेशन में डिफेंस, डिफेंस में भी Indian army, Indian air force, navy जो भी हो आप उसको टाइप कर दीजिए। अगर आप डिफेंस के अलावा भी कोई और ऑक्यूपेशन है बच्चे के पेरेंट्स का तो आप वो फिल कर दीजिए। उसके बाद हम इसको कर देंगे नेक्स्ट। नेक्स्ट करने के बाद हमारे पास एक न्यू पेज खुल के आएगा इस तरीके से, choice one, choice two, choice three.
तो यहाँ पे हमें choice one, choice two, choice three इसीलिए दी गई है क्योंकि एक ही बच्चे का हम थ्री डिफरेंट स्कूल में एडमिशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सिर्फ ये ये ध्यान रखना है कि सेम स्कूल नहीं होना चाहिए, थ्री डिफरेंट स्कूल। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो यहाँ पे सबसे पहले हम चॉइस वन में डालेंगे, हम स्टेट चूज़ करेंगे कि कौन से स्टेट में हमें एडमिशन चाहिए। तो हम यहाँ पे स्टेट करेंगे राजस्थान, क्योंकि हम लोग अभी रहते हैं राजस्थान में। तो यहाँ पे है राजस्थान। राजस्थान में क्लिक करने के बाद सेलेक्ट स्कूल, जो भी यहाँ पे स्कूल है, तो यहाँ पे सबसे फर्स्ट में है K V A F S Jaisalmer. तो ये वाला स्कूल हमें सेलेक्ट करना है, तो इसमें हम कर देंगे क्लिक। एंड यहाँ पे इसकी इंफॉर्मेशन आ गई है कि जो स्कूल कैटेगरी है वो है डिफेंस रीजन है जयपुर, और ये सब इसकी इंफॉर्मेशन आ जाती है। और फिर हम इसको पढ़ने के बाद नीचे चलते हैं and please choose the service category. अब हमें यहाँ पे आके अपनी जो कैटेगरी है वो चूज़ करनी है। अगर आपको हेल्प चाहिए कि अपना डिपार्टमेंट टाइप करने के बाद आपको वो ऑटो में बता देंगे कि आप कौन सी कैटेगरी में आते हैं। अगर आपको नहीं चाहिए, आपको पता है, तो आप नो कर दीजिए। तो यहाँ पे सर्विस कैटेगरी है, आप सर्विस कैटेगरी में से जो भी कैटेगरी में आते हैं आप उसको चूज़ कर लीजिए। अगर आप डिफेंस वाले तो आप फर्स्ट में आएंगे, बाकी आप अपने हिसाब से अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे पढ़ लीजिएगा। तो अगर आपको हेल्प चाहिए तो आप येस में क्लिक करेंगे और उससे आपको हेल्प हो जाएगी अपना ऑक्यूपेशन डाल के कि आप कौन सी कैटेगरी में आते हैं। तो फर्स्ट कैटेगरी में क्लिक करने के बाद हमें यहाँ पे ओपन होगा इस तरीके का page, select employer of parent grand parent. तो यहाँ पे चूज़ करेंगे हम अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे चूज़ कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने एयरफोर्स आर्मी ये वाला चूज़ किया है। तो सर्विंग परमानेंट, उसके बाद हम इसको कर देंगे सबमिट। सबमिट करने के बाद फिर हमें इस तरीके का पेज फिर से खुल के आ जाएगा एंड फिर हम इसमें नीचे जाएंगे। तो उसके बाद हमें यहाँ पे चूज़ करना है कि select parent whose service category and transfer are to be considered for admission. तो मदर है या फादर है उसको हमें यहाँ पे सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पे मैं फादर सेलेक्ट कर रही हूँ। उसके बाद हम देखते हैं whether selected parent grand parent type has been transferred in last seven year as on date. तो यहाँ पे कर देंगे हम येस एंड येस करने के बाद हमारे पास इस तरीके का पेज खुल के आएगा। फिर हमारी जो लास्ट सेवन ईयर में जो हमारी पोस्टिंग हुई है उसकी डिटेल हमें सारी इसमें डालनी है, कितने दिन हम रहे, कब हमने वहाँ से लीव किया, कब हमने नेक्स्ट जगह ज्वाइन किया, सारी हमको डिटेल इसमें डालनी है। उसके बाद हम नेक्स्ट करने के बाद आ जाएंगे
न्यू पेज में। न्यू पेज जो हमारा है अपलोड डॉक्यूमेंट्स। तो यहाँ पे only PDF and JPG file are allowed. Photo of the child should be an image file JPG. Maximum size of the file should be two fifty six K B. Maximum जो उसका साइज है उतना होना चाहिए। फिर हम यहाँ पे कर देंगे डॉक्यूमेंट्स अपलोड।
पहले हम करेंगे बर्थ सर्टिफिकेट, तो हम फ़ोटो इमेज में जाएंगे। तो यहाँ पे हमने पहले से सेव करके रखी है, तो इसमें जाएंगे। यहाँ पे ये रहा हमारा बर्थ सर्टिफिकेट जिसको हमने साइज में करके रखा था। तो ये यहाँ पे हमने सेलेक्ट कर लिया है एंड उसके बाद हम यहाँ पे इसको अपलोड में कर देंगे। अपलोड में क्लिक करने के बाद इसको अपलोड कर देंगे। तो यहाँ पे अपलोडिंग फाइल, तो फाइल अपलोड सक्सेसफुल।
फिर नेक्स्ट आते हैं पासपोर्ट साइज़ फ़ोटोग्राफ, उसमें हम फिर से गैलरी में जाएंगे, फिर से हम इमेज को चूज़ करेंगे।
तो यहाँ पे कर देंगे हम इमेज को सेलेक्ट, इमेज है हमारी ये सबसे ऊपर, यहाँ पे इसको कर देंगे हम सेलेक्ट एंड इस पर क्लिक करेंगे एंड then यहाँ पे ये यहाँ पे आ गया। अब हम इसको कर देंगे अपलोड, अपलोड कर देंगे। Then यहाँ पे इमेज अपलोड सक्सेसफुल, ओके। तो ये दोनों चीज़ें यहाँ पे हो गई हैं एंड दोनों चीज़ जो हमने अपलोड करनी थी यहाँ पे हमने अपलोड कंप्लीट कर लिया है। Document for K V A F S Jaisalmer, अगर हमारा एडमिशन हो जाता तो हमें ये ये डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट पड़ेगी एडमिशन के टाइम पे। उसके बाद हम कर देंगे नेक्स्ट। इसको चाहे तो आप स्क्रीनशॉट कर लीजिए या कहीं पे नोट कर लीजिए कि, कि हमें कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ने वाली है। तो यहाँ पे उसके बाद इसको कर देते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट के बाद यहाँ पे आता है डिक्लेरेशन बाय the parents. तो ये सारी चीज़ें हमको पढ़नी है, उसके बाद क्लिक कर देना है एंड यहाँ पे सेव करने के बाद एक बार हम अपने form को प्रीव्यू कर सकते हैं कि हमारा जो form है सही से भरा या नहीं, एक बार रीचेक कर लेंगे।
तो रीचेक करने का ये बेनिफिट है ना कि कहीं कोई कमी रह गई या कोई गलती से कुछ टाइप हो गया तो आप उसको चेक कर सकते हो अभी। और एक ज़रूरी बात ये भी है कि अगर एक बार आपने सबमिट कर दिया उसके बाद आप दोबारा से उसको एडिटिंग कुछ भी नहीं कर सकते हो, इसलिए पहले ही अपने form को चेक कर लीजिए, उसके बाद ही सबमिट करिए।
तो अब हम कर देंगे यहाँ पे form को सबमिट। तो अगेन हमसे कंफर्म करते हैं कि आपको सबमिट करना है या नहीं करना, तो हम करेंगे यस सबमिट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हमारा जो form है उस सबमिट होने से पहले हमें एक ओटीपी आएगा जो हमने मोबाइल नंबर डाला है उस पर। तो मोबाइल नंबर में जो ओटीपी आएगा उसको हम यहाँ पे लिख देंगे, एंटर कर देंगे ओटीपी। Then यहाँ पे टाइप करेंगे ओटीपी, तो यहाँ पे ओटीपी आ गया है four one five two eight eight. तो फटाफट से इसमें टाइप कर दीजिए, कर देंगे four one five two eight eight and फिर हम इसको कर देंगे वेरीफाई। तो वेरीफाई पे क्लिक करेंगे। वेरीफाई पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आता है you successfully submitted your form, then okay. तो ये जो हमारा form है वो सबमिट हो गया और यहाँ पे जो हमारी डिटेल है वो भी हमारे पास आ गई। जो हमारा फ़ोन नंबर है उसमें हमें मैसेज आ जाएगा कि जो हमारा form है वो सबमिट हो गया और आप व्यू सबमिट एप्लीकेशन, आप यहाँ पे अपना एप्लीकेशन सबमिट कर सकते हैं। तो इसी तरीके से अपने form को सबमिट करिए, आराम आराम से स्टेप बाय स्टेप अपने form को भरिए और अपने बच्चे का एडमिशन करवाइए। आप सभी को ऑल the best, अच्छे से form भरिए। Thank you.